ईंटों से बने पैटर्न, भाग तीन, Brick पैटर्न्स, Part थ्री। आज हम जानेंगे कि घनाभ ईंटों से वृत्ताकार पैटर्न बनाए जा सकते हैं। ईंटों के प्रयोग से मिरर हाफ़ पैटर्न भी बनाए जा सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि ईंटों से बना हर पैटर्न मिरर हाफ़ हो।
वंदना, हमने कितने सुंदर सुंदर ईंटों से बने हुए पैटर्न देखे, लेकिन मुझे एक बात पर फिर भी विश्वास नहीं हो रहा।
किस बात पर?
इस बात पर कि घनाभ ईंटों से वृत्ताकार यानी गोल पैटर्न बनाए जा सकते हैं।
इंजीनियर सर ने तो कहा था कि खुद बनाकर देखना। अगर तुमको संदेह है तो चलो बनाकर देख लेते हैं।
ठीक है, इसके लिए हमें कुछ ईंटों की ज़रूरत होगी।
ये रही ईंटें। चलो इनसे पैटर्न बनाते हैं। सबसे पहले इन चार ईंटों को इस तरह रख लेते हैं। अब इनके चारों तरफ़ ईंटों का एक घेरा बना देते हैं। फिर इनके चारों तरफ़ ईंटों का एक और घेरा बना देते हैं। फिर एक और और फिर से एक और। देखो बन गया ना एक वृत्ताकार पैटर्न। इसके अलावा एक और वृत्ताकार पैटर्न मैंने एक जगह देखा था। देखो ये पैटर्न, बस फ़र्क इतना है कि इसमें कुछ ईंटों को काटकर भी इस्तेमाल किया गया है।
हाँ, अब तो मुझे पक्का विश्वास हो गया है कि ईंटों से वृत्ताकार पैटर्न बनाए जा सकते हैं।
कितना कमाल है ना? ईंटों से जो भी पैटर्न बनाओ, मिरर हाफ़ ही बनता है।
तुमको ऐसा क्यों लगा?
इसमें लगने वाली क्या बात है? देखो, ये सभी पैटर्न मिरर हाफ़ ही हैं।
ये पैटर्न तो मिरर हाफ़ है, पर इस पैटर्न को देखो, क्या तुमको ये भी मिरर हाफ़ लग रहा है?
देखती हूँ, इसको अगर आधा करके मिरर में इसको देखें तो पैटर्न पूरा नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये मिरर हाफ़ नहीं है। क्या तुम मुझे और कोई पैटर्न दिखा सकती हो जो मिरर हाफ़ ना हो?
क्यों नहीं? इस दीवार पर बने पैटर्न को देखो, ये रिपीट होने वाला पैटर्न है, मिरर हाफ़ नहीं।
सही कहा, इसका मतलब कुछ पैटर्न मिरर हाफ़ होते हैं और कुछ नहीं होते। एक और सवाल है,
क्या?
इस पैटर्न को बनाने के लिए ईंटों को एक के ऊपर एक रखा गया है, लेकिन ऊपर वाली ईंट का सिर्फ़ आधा हिस्सा ही नीचे वाली ईंट के ऊपर है।
हाँ।
मुझे लग रहा था कि ईंटों को ठीक एक के ऊपर एक रखा जाता है।
पैटर्न तो ईंटों को एक के ऊपर एक रखकर भी बना सकते हैं, पर याद है ना इंजीनियर सर ने क्या कहा था?
क्या कहा था?
उन्होंने कहा था कि कुछ पैटर्न दीवार को मजबूती भी देते हैं। देखो, इस तरह रखने से ईंटें अच्छी तरह आपस में चिपक जाती हैं और एक मजबूत दीवार बनती है।
ओह, अब समझी। जब सर ने विकेट बनाकर दिखाया था, तब क्यों तीन ईंटें एक के ऊपर एक रखकर अगली ईंट को साइड में रखा था?
हाँ, देखो, आज मैंने तुम्हें तीन बातें सिखाई। ईंटों से वृत्ताकार पैटर्न बनाए जा सकते हैं। जरूरी नहीं है कि हर पैटर्न मिरर हाफ हो और ईंटों को एक के ऊपर एक रखकर जो पैटर्न बनाया जाता है उसमें जरूरी नहीं है कि ईंटों को ठीक एक के ऊपर एक रखा जाए।
धन्यवाद मैडम।